नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल jaiswal coaching center पर। दोस्तों, jaiswal coaching center आपके सिलेबस के आधार पर ही प्रश्न और आपके सिलेबस के एग्जाम पैटर्न के अनुसार ही क्वेश्चन लाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका जो ध्येय और श्रेय और कह सकते हैं यहाँ पूरा कंक्लूजन जो रहता है आप लोगों का सिलेक्शन में ध्यान को देकर ही सभी प्रश्न कराए जाते हैं। तो ये क्लास बहुत ही स्पेशल होने वाली है। मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग तीन हंड्रेड परसेंट आपका सिलेबस है। इसके साथ साथ CTET, UPTET, REET के 80 से 85% तक आपका सिलेबस मैच करता है। तो अदर स्टेट वाले भी शिक्षक भर्ती यानी टीटी एग्जाम के लिए देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। और ये जो आपका दोस्तों व्याकरण प्लस पेडागॉजी, यानी हम 15 प्रश्न आपके व्याकरण कराएंगे, ठीक है, Sanskrit ग्रामर के, वो भी आपके Sanskrit भाषा में, Sanskrit लैंग्वेज में, और 15 बेहतरीन आपके पेडागॉजी यानी शिक्षण शास्त्र के प्रश्न रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि टारगेट है भैया थर्टी ऑफ थर्टी, और थर्टी में थर्टी लाना है तो टारगेट, मेहनत, प्रैक्टिस बहुत करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, और प्रश्न क्या पूछा जा रहा है ये देख लेते हैं। <clears throat> Sanskrit व्याकरण के आदिवक्ता हैं। Sanskrit व्याकरण के आदिवक्ता कौन है? ब्रह्मा हैं, विष्णु हैं, महेश हैं या पाणिनि हैं। तो सभी लोग जानते हैं, लगभग मैं बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस से दोस्तों Sanskrit ग्रामर की करा चुका हूँ। तो Sanskrit व्याकरण के जो आपके आदिवक्ता हैं वह क्या कहलाते हैं, सभी लोग कमेंट करेंगे यहाँ पर। तो क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आप लोगों को दिया है और प्रश्न देखिए क्या है। ब्रह्म से व्याकरण शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने वाले कौन हैं? अब यहाँ पे समझने वाली बात है दोस्तों, ब्रह्म से व्याकरण शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने वाले हैं इंद्र हैं, बृहस्पति हैं, पाणिनि हैं, पतंजलि हैं। तो राइट एवं सटीक आंसर यहाँ पर आइए देखते हैं, आपके बृहस्पति हो जाएंगे, ठीक है। ब्रह्म से व्याकरण शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने वाले आपके बृहस्पति हो जाएंगे। और अगला प्रश्न क्या है, बृहस्पति से व्याकरण की शिक्षा ग्रहण करने वाले हैं खेमरन हैं आपके, दरगण हैं, इंद्र हैं या आपके रतन होंगे। सही एवं सटीक आंसर सभी भाई बहन, सभी शिक्षक बंधु, सभी गृहिणी देंगे यहाँ पे। सही सटीक आंसर क्या होगा, बृहस्पति से व्याकरण की शिक्षा ग्रहण करने वाले हैं। तो सही आंसर हो जाएगा आपके यहाँ पे इंद्र हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, व्याकरण संप्रदायों की संख्या है, दो है, चार है, छः है या आठ है। तो व्याकरण संप्रदायों की संख्या यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके आठ हैं। और वह कौन कौन से हैं आगे आने वाले प्रश्नों में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं।
ये प्रश्न लाजवाब है दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछा गया, वर्ग दो में पूछा गया था प्रश्न कि वर्तमान समय में Sanskrit व्याकरण का प्रतिनिधि ग्रंथ कौन सा है। वर्तमान समय में आपके Sanskrit व्याकरण के प्रतिनिधि ग्रंथ कौन सा है? तो यह आपका अष्टाध्यायी है। कौन सा ग्रंथ है? अष्टाध्यायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके पहले दोस्तों टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे नोट्स पीडीएफ फाइल एकदम फ्री में आपको मिलेगी, क्योंकि हम बात करते हैं राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं दोस्तों। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। प्रश्न है, अष्टाध्यायी का पर्याय है, व्याकरण होगा, शब्दानुशासन होगा, शब्द विद्या होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो अष्टाध्यायी का पर्याय यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? शब्दानुशासन, यानी शब्दों का अनुशासन ही अष्टाध्यायी का पर्याय यहाँ पे माना जाता है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं, तो अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? तो सभी लोग जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, महर्षि पाणिनि है। कौन से हैं भैया? अष्टाध्यायी के रचनाकार आपके महर्षि पाणिनि हैं। दोस्तों आप जो शिक्षण शास्त्र के पंद्रह प्रश्न कराएंगे वो आपके Sanskrit भाषा में कराएंगे, ठीक है, परेशान नहीं होना है, पूरी तैयारी होगी, काफ़ी बहुत समय दोस्तों, क्योंकि दो महीने कम से कम आपके एग्जाम नहीं होने वाले हैं, ठीक है। बेहतरीन तैयारी कीजिए और एक स्थान, एक सरकारी सीट पक्की कीजिए। प्रश्न है कि पाणिनि को व्याकरण की शिक्षा देने वाले हैं कौन है भैया? पाणिनि जो है आपके, इनको जो है व्याकरण की शिक्षा देने वाले महानुभाव कौन है वह? तो वह आपके हो जाएंगे शिव। क्या हो जाएगा? शिव हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं दोस्तों, हम एक भी प्रश्न नहीं छोड़ने वाले हैं, क्योंकि हमारा टारगेट है थर्टी ऑफ थर्टी, क्योंकि Sanskrit, हिंदी और आपके जो दो ऐसे सब्जेक्ट हैं, अगर इसमें आप थर्टी ऑफ थर्टी ला लेते हैं तो all over out of one fifty में वन ट्वेंटी आपका पक्का हो जाता है। यानी आपका यहाँ पे अगर क्रॉस कर लेते हैं तो सिलेक्शन भैया कोई नहीं रोक सकता, बिल्कुल टॉप रैंक में भी आ सकते हैं। प्रश्न है, व्याकरण सम्मत शिव प्रदत्त मूल सूत्रों की संख्या है। जो आपकी व्याकरण, व्याकरण सम्मत शिव प्रदत्त है, उनके जो मूलों, मूल हैं उनके सूत्रों की संख्या कितनी है? तो वह आपकी चौदह है, ठीक है। चौदह कितने? शिव प्रदत्त मूल सूत्रों की संख्या चौदह है, फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, महेश्वर सूत्रों से बनने वाले मुख्य प्रत्याहार हैं। तो महेश्वर सूत्रों से बनने वाले मुख्य प्रत्याहार कितने हैं, इनकी संख्याएं कितनी हैं? तो राइट एवं सटीक आंसर बयालीस हो जाएगा, फोर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, अष्टाध्यायी के अध्यायों या पादों की संख्या क्या है? बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है दोस्तों। वर्ग दो के जो आपके शिफ्ट सेकंड में पेपर हुआ था सत्रह सितंबर को शायद, उसमें यह क्वेश्चन आया था कि अष्टाध्यायी के अध्यायों या पादों की संख्या कितनी है। वो Sanskrit लैंग्वेज में आया था, यहाँ पर हम आपको हिंदी में बता रहे हैं ताकि आप, आप लोग अच्छे से समझ सकें। अष्टाध्यायी के अध्याय या पादों की संख्या क्या हो जाएगी? तो यहाँ पर आप लोगों का आठ और बत्तीस हो जाएगी, यानी अध्याय आठ हैं और पाद कितने हैं? बत्तीस हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
अष्टाध्यायी के प्रत्येक अध्याय में पादों की संख्या है। देखिए अब अभी टोटल यहाँ पे मैंने बताया आठ और बत्तीस, लेकिन प्रत्येक अध्याय आ गया तो प्रत्येक अध्याय में कितने पादों या पादों की संख्या कितनी है, तो आपकी हो जाएगी चार। ठीक है, प्रत्येक पाद में चार आपकी संख्याएं होती हैं, यानी अष्टाध्यायी के प्रत्येक अध्याय में पादों की संख्या चार हो जाएगी। और जितने भी भाई बहन शिक्षक बंधु आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके इनबॉक्स में आता रहे और आपके सिलेबस के आधार पर सभी क्वेश्चन वीडियोज आपके यूट्यूब पर आते रहें, जिसकी आप बेहतर तैयारी कर सकें। अब प्रश्न है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। अष्टाध्यायी की संपूर्ण सूत्र संख्या कितनी है? जो आपकी अष्टाध्यायी है उसमें संपूर्ण सूत्रों की संख्या जो है कितनी है? ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन, कितना हो जाएगा थ्री नाइन एट थ्री। ठीक है, कितना हो जाएगा तीन हजार नौ सौ तिरासी सूत्र हैं आपके अष्टाध्यायी में। संपूर्ण सूत्र सूत्रों की संख्या कितना है उनतालीस सौ तिरासी है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सर्वाधिक सूत्र हैं? अब देख अष्टाध्यायी के जो अध्याय हैं प्रत्येक अध्याय में, लेकिन सर्वाधिक सूत्र आपके किस अध्याय में है, तो वह आपके कौन सा है? ठीक है, सर्वाधिक जो सूत्र अध्याय में सर्वाधिक सूत्र छः हैं, यानी एक ऐसा अध्याय है जिसमें छह से अधिक सूत्र किसी भी अध्याय में आपको नहीं मिलेंगे, सर्वाधिक सूत्र आपके छह ही रहेंगे अध्याय में। कितने? अष्टाध्यायी के अध्याय में। अगला प्रश्न देख लेते हैं और पंद्रहवां प्रश्न है, मैं आपको बताया था ग्रामर के पंद्रह क्वेश्चन कराएंगे और पंद्रह प्रश्न आपके शिक्षण शास्त्र के होंगे, क्योंकि यहाँ पे संपूर्ण तैयारी की जा रही है, बिल्कुल कंठस्थ तैयारी। प्रश्न है अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सबसे कम सूत्र हैं? देखिए सबसे ज़्यादा सूत्र तो छः होते हैं, लेकिन सबसे कम सूत्र जो है किस अध्याय में है, तो आप देखेंगे कौन सा अध्याय में है। राइट आंसर, सटीक आंसर, बेहतरीन दोस्तों, बेहतरीन क्लास जा रही है, आप लोग जरूर कमेंट करें, साथ दें और लाइक शेयर करें, सपोर्ट करें, मोटिवेट करें। प्रश्न है अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सबसे कम सूत्र हैं? तो अष्टाध्यायी के जो आपके दूसरा अध्याय है उसमें सबसे कम सूत्र हैं और छठे अध्याय में सबसे ज़्यादा सूत्र हैं। ये दोनों नोट कर लेना क्वेश्चन। अब ये हो गए आपके ग्रामर के। और चलिए अब पंद्रह प्रश्न आपके शिक्षण शास्त्र के करते हैं। पंद्रह प्रश्न आपके शिक्षण शास्त्र के रहेंगे। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, संस्कृत भाषायाम कति वेदाः सन्ति, यानी संस्कृत भाषा के कितने वेद हैं, यानी वेदों की संख्या कितनी है? सात हैं, पंच होंगे, दस होंगे या चत्वारः है, कितनी संख्या है? संस्कृत भाषाया है भाषायाम कति वेदाः सन्ति, संस्कृत भाषा के कितने भेद हैं? तो चलिए आइए सही आंसर एवं सटीक आंसर देखते हैं। तो आपके चार भेद हैं। कितने? संस्कृत भाषा के वेदों के चार भेद हैं और सभी लोग जानते हैं ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, ये हैं चार आपके वेद। अगला प्रश्न है, शिक्षण मूल्यांकनस्य कति भेदाः सन्ति, ठीक है, यानी शिक्षण मूल्यांकन के कितने भेद हैं? तो शिक्षण मूल्यांकन के आपके कितने भेद हो जाएंगे? तो आपके चार भेद यहाँ पर भी है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ए, अनुवाद शिक्षणस्योद्देश्य उद्देश्यम अस्ति, यानी अनुवाद शिक्षण का उद्देश्य यहाँ पे क्या है? तो अनुवाद शिक्षण का उद्देश्य क्या हो जाएगा? आइए सटीक आंसर देखेंगे। दोस्तों अनुवाद शिक्षण का जो उद्देश्य होता है छात्रेषु संस्कृत लेखनस्य योग्यते उत्पादनम, यानी छात्रों के संस्कृत लेखन की योग्यता को उत्पादन करना, ये भी उद्देश्य है। और छात्राणाम शब्द भंडारस्य अभियोधनम, यानी कि छात्रों छात्रों में शब्द भंडारण का ठीक है अर्जित करना या कि बढ़ाना, तो ये भी आपका अनुवाद शिक्षण का उद्देश्य हो जाएगा। शब्दकोशस्य वृद्धि भवत, यानी शब्दकोश की भी वृद्धि करना, तो ये भी आपका अनुवाद शिक्षण की उद्देश्य हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन, यानी कि सर्वम सर्वमपि हो जाएगा, यानी कि ये तीनों आपके होंगे अनुवाद शिक्षण के उद्देश्य। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न भी स्क्रीन पर है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखिए और बेहतर तैयारी कीजिए और अपना एक स्थान जरूर पक्का कीजिए। प्रश्न है, चतुर्विध भाषा कौशलाम क्रम निर्धारणम अस्ति, यानी चतुर्विधि भाषा कौशलम में जो है क्रम निर्धारण कौन सा है। आइए क्रम निर्धारण देखेंगे। मैं प्रत्येक वीडियो के Sanskrit में लाता हूं कि पहला जो होता है Sanskrit भाषा का कौशल श्रवण होता है, ये आपको ध्यान देना, पहला श्रवण है और अंतिम जो चौथा है आपका लेखन होता है। ये दोनों जिसमें आपका दिया हो वही ऑप्शन होगा। देखिए आगे पहला ऑप्शन में दिया है श्रवण पहले, पहला प्रथम दिया है और अंतिम आपका लेखन दिया, तो पहला ही यहाँ पे हो जाएगा। तो क्रम में बताना है क्रम निर्धारण क्या है। श्रवण होगा पहला, ठीक है, फिर सेकंड आपका भाषण होगा, तीसरा होगा पठनम, चौथा होगा लेखनम। तो ये है आपके चतुर्विधि भाषा कौशलम का क्रम निर्धारण। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, संस्कृत भाषा शिक्षणस्य प्रथमम कौशलम विद्यते, यानी संस्कृत भाषा शिक्षण का प्रथम कौशल कौन सा है। तो मैं आपको प्रत्येक बार बता चुका हूं दोस्तों, श्रवण कौशल जो है आपका प्रथम कौशल कहलाता है, लेखन कौशल जो है आपका अंतिम कौशल कहलाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नाटक उपयोजनायाम शिक्षकः रंगमंचे कार्यति। नाट यानी कि नाटक पाठ योजना करते समय शिक्षक को क्या है, रंगमंच में क्या करते हैं, ठीक है। पाठनम यानी पाठ करते हैं, अभिनय करते हैं, लेखन करते हैं, वाचनम यानी कि वाच करते हैं, ठीक है। वाच यानी क्या होता है, बोलना होता है। तो नाटक पाठ योजना करते समय जो है शिक्षक रंगमंच में क्या करते हैं, तो सही एवं सटीक आंसर जानते हैं आपका अभिनय करते हैं। क्या करते हैं, कार्यति नाटक पाठ योजनाम शिक्षक रंगमंचे अभिनयम कार्यति हो जाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न ये देख लेते हैं, स्क्रीन पर है प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में आ चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है। संस्कृत शिक्षण में प्राचीन पद्धति मुख्य उद्देश्य मस्त, यानी संस्कृत शिक्षण की प्राचीन पद्धति का मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों। बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। संस्कृत शिक्षण प्राचीन पद्धति का मुख्य उद्देश्य जो है आपका क्या होता है, तो मुख्य उद्देश्य यहाँ पे हो जाएगा भारतीय संस्कृत परिचय, यानी भारतीय संस्कृत का परिचय देना, स्वाध्यायम प्रति छात्राणाम अभिरुचि उत्पादनम, यानी स्वाध्याय के प्रति छात्रों में अभिरुचि का उत्पादन करना, शुद्धोच्चारण शुद्धोच्चारणस्य सामर्थ्य प्रदानम, यानी शुद्ध उच्चारण का शुद्ध उच्चारण करने का सामर्थ्य प्रदान करना। तो ये तीनों जो आपके संस्कृत शिक्षण के प्राचीन प्राचीन पद्धति के उद्देश्य हैं, ये तीनों उद्देश्य है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सर्वे, यानी कि उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है। वैदिक वैदिक काले कस्मात् संस्कारात् परम शिक्षा प्रारंभ, यानी वैदिक काल के समय जो है कस्मात् संस्कारात्, कौन सा आपके संस्कारात् परम शिक्षा प्रारंभ, कौन सा आपका संस्कृत के शिक्षा प्रारंभ किया गया था वैदिक काले के समय पर। तो वैदिक काल के समय पर कौन सा किया गया था आपके उपनयन संस्कार, कौन से शिक्षा का यहाँ पे किया गया था प्रारंभ, वैदिक काले उपनयन संस्कारात् परम शिक्षायाम प्रारंभ है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख रहे हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। प्राचीन शिक्षा लक्ष्येषु किम प्रमुखम, यानी जो प्राचीन शिक्षा है उसका प्रमुख लक्ष्य क्या होता है। ठीक है, वृत्ति प्राप्ति होगा, भक्ति प्राप्ति होगा, भुक्ति यानी भक्ति को प्राप्त करना, मोक्ष प्राप्त यानी मोक्ष को प्राप्त करना, सुख प्राप्त यानी सुख को प्राप्त करना। तो जो प्राचीन शिक्षा आपकी रही उसका जो लक्ष्य है, उसका लक्ष्य प्रमुख क्या कहलाएगा, प्रमुख लक्ष्य क्या है, तो वह आपका हो जाएगा मोक्ष प्राप्ति, यानी मोक्ष की प्राप्ति। जो प्राचीन शिक्षा कराई जाती थी वह क्या है, उसका मुख्य जो लक्ष्य होता था वह होता था मोक्ष की प्राप्ति होता था। अगला प्रश्न आइए देखते हैं। समाज दृष्टया प्राचीन काले गुरु की दशा आसीत, यानी समाज के दृष्टि से प्राचीन काल के गुरु कैसे थे। ठीक है, राज के उपदेशक थे, अज्ञान निवारक थे, शास्त्रज्ञ थे या कर्म शून्य थे। तो समाज की दृष्टि से प्राचीन काल के जो गुरु थे वह आपके दोस्तों अज्ञान निवारक थे। अज्ञान निवारक मतलब क्या होता है, अज्ञानता को दूर करना, यानी कि ज्ञान भर भर के देना। तो समाज की दृष्टि से जो प्राचीन काल के गुरु थे अज्ञान निवारक थे, यानी अज्ञान को दूर करने वाले थे। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। कीदृशाः शिष्याः ज्ञानार्जने अर्याय भवन्ति, यानी कौन सी दशा में जो है शिष्य, जो है शिष्य या बालक कह सकते हैं ज्ञान अर्जन कर सकता है। उन्नत कुल का संजता, यानी उन्नत कुल का जब होगा, उपनयन संस्कृत, सॉरी उपनयन संस्कृत के बाद होगा, ये सर्वे अपि होगा, या ब्रह्मचर्य व्रत पालक वाला। यानी यह दिया गया क्वेश्चन कि किस दशा में जो है शिष्य को ज्ञान अर्जन करने का स्वीकार देना या कि ज्ञान अर्जन के समय ये सारी चीज़ें करना। तो सही आंसर क्या होगा आपका, क्या होगा, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन। अगर कोई भी शिष्य जो है ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करता है, ठीक है, की दशा दिया ना, तो ब्रह्मचर्य पालकाय शिष्याय ज्ञान अर्जे अहर्या भवंती हो जाएगा। डी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न आइए देखते हैं। प्रश्न दिया है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। एक बार वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिएगा, बहुत ही कम आप लोग लाइक करते हैं, सपोर्ट कीजिए दोस्तों, लाइक शेयर करते रहिए, क्योंकि हम शिक्षा जगत की बात करते हैं और नोट्स वीडियो फाइल एकदम फ्री में आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दी जाती है, तो ज़रूर वहाँ पे नेक्स्ट डे आपको मिल जाता है। और प्रैक्टिस सेट आप वीडियोज के माध्यम से कीजिए और नोट्स आप वहाँ पर आपको आंसर मैं नहीं देता हूँ ताकि आप लोग वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकें। आंसर मैं यहाँ पे केवल वीडियोज क्लासेज पर ही आपको देता हूँ, ठीक है। वहाँ पे पीडीएफ फाइल में कुछ मैं आंसर देता हूँ जहाँ पे कठिन ज़्यादा है और इजीली वाले को मैं आंसर नहीं देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से बेहतर तैयारी कर सकें। प्रश्न दोस्तों कि पारिवारिक प्रणाली कश्याम शिक्षा पद्धतौ आसीत, यानी कि पारिवारिक प्रणाली यानी कि परिवार से संबंधित प्रणाली जो है कस्याम शिक्षा पद्धति आसीत, कौन सी शिक्षा पद्धति होगी? तो पारिवारिक जो प्रणाली है वह आपकी वैदिक शिक्षा पद्धति कहलाएगी। कैसी शिक्षा पद्धति कहलाएगी? पारिवारिक प्रणाली आपकी वैदिक शिक्षा पद्धति आसीत हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? पूर्वम कीदृशम अनुशासनम आसीत, यानी पूर्व में पूर्वम की दशम यानी किस दशा में अनुशासन होता था पहले, ठीक है। आ, आज की बात नहीं कर रहे, पहले की बात की जा रही है। तो पहले जो क्या कैसा होता था? दमनात्मक होता था, यानी कि अगर बोल दिया गया ऐसा ऐसा नहीं, दमन किया जाता था। पूर्वम कीदृशम पूर्वम दम, दमनात्मक अनुशासनम आसीत, यानी कैसा अनुशासन था पहले आपका? दमनकारी अनुशासन था, दमनात्मक अनुशासन था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पे दिया है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। भारतीय भारतीय शिक्षा दर्शन केषु कस्याय प्रभाव है, यानी भारतीय शिक्षा के जो आदर्श केषु हैं कश प्रभाव, यानी कैसे प्रभाव करते थे, ठीक है। पश्चात शिक्षा होता था, आश्रम व्यवस्था में होता था, पुरुष पुरुषार्थ चतुष्टय होता था या आधुनिकता होता था। तो भारतीय शिक्षा दर्शन केषु कश प्रभाव है, क्या प्रभाव डालता था? तो यहाँ पर आपका आश्रम व्यवस्था हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आश्रम व्यवस्था हो जाएगा, यानी आश्रम व्यवस्था पर होता था। अगला प्रश्न देख लेते हैं और पंद्रहवां प्रश्न है आपके शिक्षण शास्त्र का। उत्तम शिक्षकस्य लक्षणम किम, यानी उत्तम शिक्षक का लक्षण क्या होगा दोस्तों, ठीक है। श्लिष्टा क्रिया आत्म आत्मसंस्था अन्यस्य संक्रांति विशेषयुक्ता आत्मसंस्था श्लिष्टा क्रिया विशेषयुक्ता च संक्रांति यत्र वर्तते, ये आपके लब्धास्पदो अस्मि इति विवाद भीरु है। यानी कि उत्तम शिक्षकस्य लक्षणम किम, यानी उत्तम शिक्षक का लक्षण क्या होता है? तो वह आपका होता है आत्मसंस्था श्लिष्ट क्रिया विशेष युक्ता चा संक्रांति यत्र वर्तते, यानी सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों को यह क्लास कैसी लगी? पंद्रह आपके ग्रामर के प्रश्न यानी Sanskrit के व्याकरण और पंद्रह आपके शिक्षण शास्त्र, यानी बेहतरीन तैयारी बेस्ट और टारगेट थर्टी ऑफ थर्टी है और यह टारगेट जरूर पूरा होगा, टारगेट फिक्स होगा। बस डेली क्लासेस लीजिए। और एक बात दोस्तों, प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिए, प्लेलिस्ट में आपको सभी क्लासेज मिल जाएंगी एकदम फ्री में, कोई भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देना है, कोई भी एकदम जीरो वैल्यू पर मिलेगी। तो ये पहली बार अगर चैनल पे विजिट कर रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइबर कहना मायने नहीं रखता, हमारा मायने आप लोगों का सिलेक्शन, ठीक है, और आप लोगों का आप लोगों का सपना पूरा हो, आप लोगों के परिवार का सपना पूरा हो, क्योंकि बहुत ही मेहनत कर रहे हैं आप लोग, आठ दस साल से एग्जाम नहीं हुए हैं, तो मेहनत कीजिए दोस्तों, बस सपना पूरा कीजिए। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।